ठीक है, सबसे पहला वर्ड बेटा मॉर्फोलॉजी होता क्या है? तो बोले सर मॉर्फोलॉजी तो सबको आता है, बाहरी स्ट्रक्चर हमें मॉर्फोलॉजी कहते हैं। बाहर का कोई, बाहर से जो भी आप स्ट्रक्चर को देखते हो ये मॉर्फोलॉजी कहलाता है। आपका नाक कैसा है, कान कैसा है ना, चेहरा कैसा है बेटा, इसी को तो हम लोग मॉर्फोलॉजी कहते हैं। तो LEAF बाहर से कैसा दिखता है, अंदर से नहीं बच्चा। LEAF को माइक्रोस्कोप में कैसा दिखता है, उसे कट करके देखिएगा वो कैसा दिखता है, वो मेरे लिए मैटर नहीं करता। उसके लिए हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे ना, नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करेंगे ना एनाटॉमी, तो वो चैप्टर में हम लोग एनाटॉमी में पढ़ेंगे कि LEAF बेटा अंदर से कैसा दिखता है। हमें केवल बाहर से देखना है, बाहर से स्टोमेटा भी नहीं दिखता, नहीं पढ़ेंगे। बाहर से जो भी चीज स्ट्रक्चर मुझे दिखेगा मैं वही पढ़ाऊँगा। तो हमारा आज का टॉपिक है बेटा LEAF MORPHOLOGY, यानी कि LEAF की बनावट बाहर से जो हमें दिखता है। चलो ठीक है, तो देखिए ध्यान से, आसान सा स्ट्रक्चर है, ध्यान से देखिए। सबसे पहले बच्चे लोग आप मान लीजिए ये आपका स्टेम है, यहां देखिए ध्यान से, ये स्टेम है, दिस इज स्टेम, ठीक। थोड़ा सा मैं सेकंड पेज पे ही ले जाता हूं तो और क्लियर हो जाएगा। ये बच्चा आपका स्टेम है। स्टेम कैसे पहचानिएगा? स्टेम को पहचानने का एक ही तरीका है कि स्टेम में बेटा बीच बीच में कुछ गांठ होंगे, इस गांठ को हार्ड वाले पार्ट को आप नोड कहते हैं, इस हार्ड वाले पार्ट को बेटा नोड कहते हैं, ठीक, नोड कहते हैं। इसी नोड से बच्चे लोग, इसी नोड से LEAF ओरिजिनेट होता है। इसी नोड से क्या ओरिजिनेट होता है? LEAF. तो LEAF को देखिए नोड से ओरिजिनेट हो रहा है, तो LEAF के बेटा तीन पार्ट होंगे, ठीक है। अब कभी भी LEAF को देखा होगा बच्चा, LEAF को अगर तुमने देखा होगा, ये बेटा LEAF है, तो LEAF बच्चा एक डंठल से जुटा होता है, एक डंठल से जुटा होता है। इस डंठल को बच्चा कहते हैं आप petiole, this is called the petiole, जिससे LEAF जुटा रहता है उसे कहते हैं आप पेटियोल ना। और LEAF का जो ग्रीन वाला पार्ट है, जो ग्रीन वाला पार्ट है बच्चे लोग, इसे आप कहते हैं रियल में लैमिना। इस पार्ट को आप कहते हैं बेटा लैमिना। जो ग्रीन वाला पार्ट फोटोसेंस करता है, फ्लैट स्ट्रक्चर आपको दिखता है, वो लैमिना है। वो बेटा लैमिना है, जिसको आप इपीपोडियम भी कह सकते हैं। लैमिना को आप कह सकते हैं बेटा इपीपोडियम, इपीपोडियम, ठीक है। लैमिना क्लियर हो गया। अब लैमिना ये व्हाइट वाले से जुटा हुआ है बच्चे लोग, हाँ, तो आप ये बेटा कहलाएगा petiole, this is called the petiole.
ठीक है, पेटियोल। और इस पेटियोल को आप एक और नाम दे सकते हैं मीजोपोडियम, क्योंकि मिडिल में है मीजोपोडियम, मीजोपोडियम। याद रहेगा सर, यहाँ तक भी याद है, मीजोपोडियम याद रहेगा। अब देखिए जो LEAF है बच्चा, कहीं ना कहीं जाकर के तो जुटा होगा ना, LEAF जो है वो जुटा तो होगा नोड से, नोड से जुटा तो होगा। देखिए जो LEAF का पार्ट जो नोड से जुटा हुआ है, ये ब्लू वाला, ठीक है, LEAF यानी पेटियोल का बेस वाला पार्ट, इसी को आप कहते हैं LEAF बेस, इसी को कहते हैं बच्चे लोग LEAF बेस। LEAF का सबसे वो पॉइंट जिससे वो नोड से जुटा है, स्टेम का वो पोजीशन जिससे जुटा है वो तो नोड कहला दिया, ये येलो वाला नोड है। अब नोड से जो LEAF का पोर्शन जुटा है उसे हमने कहा LEAF बेस, या इसी को कहते हैं हम लोग हाइपोपोडियम, हाइपोपोडियम। तो देखिए आसान है, डिफिकल्ट नहीं है, आसान है। यानी तीन पोडियम में डिवाइड कर दीजिए, तीन पोडियम में डिवाइड कर दीजिए। जो LEAF आपको पत्तियों वाला दिखता है, ग्रीन वाला पार्ट दिखता है, फ्लैट स्ट्रक्चर दिखता है, इसको मैंने कहा इपीपोडियम। जो डंठल बेटा जोड़ता है इसे आप कहते हो पेटियोल या मीजोपोडियम। और जिससे वो जाकर के नोड से जुटेगा, जिससे बेटा वो नोड से जुटेगा, इसी को कहते हैं LEAF बेस या हाइपोपोडियम, हाइपोपोडियम। इतना याद रखिएगा। बोले ठीक है सर। अब देखिए इस LEAF पे बच्चा, इस LEAF पे देखिएगा यहाँ पर एंगल पे, इस LEAF के बेटा एंगल पे बड बोला था LEAF और ये बेटा स्टेम, LEAF और स्टेम के जो एंगल है, इस एंगल पे एक बड होता है, इसे कहते हैं एक्सिलरी बड। इसे क्या कहा बच्चे लोग? एक्सिलरी बड। क्यों? वो बड एक्सिस पे ओरिजिनेट कर रहा है, LEAF और स्टेम के बीचों बीच एंगल पे ओरिजिनेट कर रहा है, इसलिए कहते हैं एक्सिलरी बड। चलिए थोड़ा सा देखा जाए, हमने, आ, जो फिगर था हमने, आ, वन मिनट, वन मिनट देखते हैं। तो यहाँ से देखते हैं, वापस देखने की कोशिश करते हैं, कोई टेंशन नहीं, वापस से देखते हैं फिगर को। तो देखो सबसे पहले लैमिना क्लियर है, जो पत्तियाँ दिखती है बेटा एकदम सिंपल सा है, पत्तियाँ बेटा ये लैमिना हो गया, ये पूरा लैमिना हो गया, इसी को मैंने कहा इपीपोडियम। बोले हाँ सर याद रहेगा ये। फिर बेटा जिससे वो जुड़ता है इसका नाम पेटियोल, बोले याद रहेगा सर पेटियोल है, ठीक है। और ये बेटा नीचे के तरफ में जो अभी यहाँ पर आपको दिखाया नहीं गया है, ये वाला पार्ट बेटा इसे कहते हैं LEAF बेस, इसे कहते हैं बेटा LEAF बेस।
तो कभी-कभी LEAF बेस से, कभी-कभी बेटा LEAF बेस से कुछ स्ट्रक्चर ओरिजिनेट कर जाते हैं बच्चे लोग, इस तरह का, इस LEAF बेस से ओरिजिनेशन हो जाता है इस तरह का। इस स्ट्रक्चर को कहेंगे बच्चा, इस स्ट्रक्चर को कहेंगे ना, this structure is called stipule, this structure is called stipule. ठीक है, LEAF बेस से ही कुछ स्ट्रक्चर, एनसीईआरटी कहता है बेटा वो भी एक छोटा सा LEAF है। मैं अगर फिगर तुम्हें दिखाऊं, आ, फिगर दिखाऊं तुम्हें तो वहाँ पर बेटा आपको दिखेगा, एक मिनट एक मिनट, आ, ठीक है, यहाँ पर बेटा आपको दिखेगा LEAF बेस पे ही एक स्ट्रक्चर है जिसे आपने कहा स्टिप्यूल। तो स्टिप्यूल भी एनसीईआरटी बोलता है एक LEAF लाइक स्ट्रक्चर है, LEAF लाइक नहीं है बच्चा, वो क्या है, जो LEAF बेस है उसी का एक्सटेंडेड पार्ट है, LEAF बेस का एक्सटेंडेड पार्ट है जिसको हम लोग कहते हैं स्टिप्यूल। चलो ठीक है, अब चलो नेक्स्ट पार्ट को हम लोग देखते हैं। चलो ठीक है, और क्लियर करते हैं। तो चलो फटाफट बच्चे लोग, अब लैमिना समझ में आ गया, जो पत्तियाँ हैं बच्चा, जिसे आप सिंपल से भाषा में आपने देखा ये पत्ती बच्चा LEAF, इसे आपने लैमिना कह दिया। सभी बच्चे ने देखा होगा। लैमिना के बीच में बेटा ऐसा एक क्रॉस करता है, देख लीजिए, इसे आप कहते हैं बेटा मिड्रिब या प्रिंसिपल वेन, मिड्रिब, जिसके अंदर बेटा जाइलम है, फ्लोएम है, वाटर ले जाना है, मिनरल्स ले जाना है, फूड ले जाने का काम करता है बच्चे लोग। ये है midrib, main vein, principal vein और मिड्रिब। यहाँ से देखिए बच्चा कुछ ओरिजिनेट कर रहा है, इसे हम लोग कहते हैं लेटरल वेन। ये बेटा लेटरल वेन, ये बच्चा लेटरल वेन, और लेटरल वेन से बच्चा, लेटरल वेन से देखिएगा फिर और कुछ ओरिजिनेट कर रहा है इस तरह का, और कुछ ओरिजिनेट कर रहा है, ये येलोइश वाला देख लीजिए, ये येलोइश वाला, इसे कहते हैं बेटा veinlet. This is called the veinlet. तो तीन वर्ड याद रखिएगा, बीच वाला बच्चा midrib, main vein, principal vein, उससे जो ओरिजिनेट किया इसे हमने कहा लेटरल वेन, क्योंकि साइड में हो रहा है। और इस लेटरल वेन से जो ब्रांचेस निकलेगी, ये हो गया लेटरल वेन, इससे जो ब्रांचेस निकलेगा इसे कहते हैं वेनलेट, इसे कहते हैं हम लोग बेटा वेनलेट। बोले ठीक है सर, अब तो याद रहेगा हंड्रेड परसेंट। यहाँ देख लीजिए वापस से बेटा, ये हो गया पेटियोल, पेटियोल, और पेटियोल के नीचे उसका जो बेस है बच्चा, जिसे नोड से जुड़ा रहेगा, उसे हमने कहा LEAF बेस। यहाँ से आपको क्लियर दिख रहा होगा, ये है बेटा LEAF बेस, और ये है बेटा आपका stem, this is the stem, this is the stem जहाँ से वो जुड़ा हुआ है।
ठीक है, अब एनसीईआरटी का वर्ड मैं बोल रहा हूं, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी, एनसीईआरटी कहती है आपकी कि इस LEAF BASE से कुछ बेटा ऐसा एक्सटेंशन होता है, जिस एक्सटेंशन को मैं कहता हूं स्टिप्यूल। आपकी एनसीईआरटी क्या कहते हैं बेटा? स्टिप्यूल। मैं भी स्टिप्यूल ही कहता हूं, मैं भी बेटा स्टिप्यूल कह रहा हूं, लेकिन मैं कहता हूं बेटा वो LEAF BASE का ही एक्सटेंशन है। और एनसीईआरटी बोलती है नहीं नहीं ये भी एक कोई रिड्यूस्ड LEAF है। आपकी एनसीईआरटी कहती है बेटा ये रिड्यूस्ड LEAF है, ये LEAF का ही एक छोटा सा टुकड़ा है, रिड्यूस हो गया। मैं कहता हूं LEAF BASE का ही पार्ट है, जो LEAF BASE है ना वही एक्सटेंड करके स्टिप्यूल बनाया। स्टिप्यूल क्या है? स्टिप्यूल क्या है? LEAF BASE का ही एक्सटेंशन है। बोले ठीक है सर, इतना बातें आप कर दिया है, थोड़ा फटाफट हम लोग करें। लैमिना क्या करता है सर? लैमिना या LEAF BLADE, ये पत्तियां क्या करता है? Consist of vein and veinlet, midrib, lateral vein, veinlet. Clear बेटा? वेन लिख सकते हो, लेटरल वेन एंड वेनलेट। ठीक, सेंट्रल वाले पार्ट को मिडरिब कहेंगे। काम बेटा क्यों? रिजिडिटी, हार्डनेस देना, और उसके अलावा बेटा देखिए help in transport of water and minerals, material, food material, minerals. बोले होता क्या है सर, ये बता दीजिए एक लाइन में। इस मिडरिब में, इस लेटरल वेन में, वेनलेट में है क्या सर, एक लाइन में आप बता दो। इसके अंदर बेटा जाइलम और फ्लोएम नाम का टिश्यू है। जाइलम पानी और मिनरल्स ले जाएगा, फ्लोएम बेटा फूड ले जाएगा। सिंपल सी कहानी। यहां पर जो सेल है उनको भूख लगी है, वहां पानी देना है, मिनरल्स देना है, जाइलम। ये बेटा LEAF जब खाना बना लेगी, यहां से बेटा फूड को ले जाके दूसरी जगह पहुंचाना है, तो फ्लोएम होगा। तो इस मिडरिब में, वेन में, वेनलेट में क्या है बेटा? Xylem and phloem. बोले सर याद रहेगा, अब कोई दिक्कत नहीं। चलिए ठीक है। अब बोलेंगे सर ये LEAF बनता कहां से? ठीक है, दो वर्ड सीखे बेटा। एक तो वर्ड सीखे पहले एक्रोपेटल सक्सेशन। ऊपर वाले पार्ट को अभी छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। एक्रोपेटल क्या होता है सर? एकदम सिंपल, ये सभी बच्चे ने देखा है बेटा। LEAF अगर तुम देखोगे ना तो नीचे में बेटा LEAF ओल्डर रहेगा, बड़ा रहेगा, ओल्डर, और ऊपर के तरफ बेटा थोड़ा यंगर रहता है। नहीं दिखता है क्या आपको यंगर? और नीचे में बेटा ओल्डर रहते हैं, देख लीजिए यहां बेटा बड़े LEAF हैं और इधर देखिए ना छोटे LEAF है, छोटे LEAF है। तो इसी को कहते हैं बेटा एक्रोपेटल सक्सेशन। नीचे के तरफ, बेस के तरफ ओल्डर और टिप के तरफ यंगर, ऐसे सक्सेशन को कहते हैं एक्रोपेटल। याद रखिएगा, बड़ा आसान सा लैंग्वेज है, बहुत ही आसान सा बच्चा। एक्रोपेटल मतलब नीचे बड़ा, आपको दिखता है, कभी भी LEAF देखा होगा, और ऊपर के तरफ छोटा, इसी को कहते हैं एक्रोपेटल सक्सेशन में LEAF होता है।
सेकंड, सर ये LEAF बनाता कौन है? सर ये LEAF बनाता कौन है? तो मैं जब नेक्स्ट चैप्टर में आऊँगा बच्चा एनाटॉमी, नेक्स्ट चैप्टर का नाम क्या है बच्चे लोग? एनाटॉमी, उसमें मैं बताऊँगा, या तुमने नाइन्थ क्लास में सुना होगा एपिकल मेरिस्टेम, जो बेटा एपेक्स पे मेरिस्टेम होता है इसे कहते हैं बच्चे लोग एपिकल मेरिस्टेम। हाँ, तो ये स्टेम के एपेक्स पे तो शूट एपिकल मेरिस्टेम, अगर रूट के एपेक्स पे होता तो रूट एपिकल मेरिस्टेम। तो शूट एपिकल मेरिस्टेम बच्चा ही क्या ओरिजिनेट करता है? LEAF बनाता है। जो सबसे टिप पे डिवाइडिंग टिश्यू है उसे कहते हैं हम लोग शूट एपिकल मेरिस्टेम। यही बच्चा LEAF का फॉर्मेशन कराता है। कैसे कराता है हम लोग नेक्स्ट जब चैप्टर में जाएँगे तो वो डिटेल से पढ़ेंगे, अभी नहीं करना। चलो नेक्स्ट पार्ट, चलो अब हम लोग देखें ध्यान से, ध्यान से देखिएगा बच्चा, बहुत ही आसान से। चलिए अब देखिए, आपने देखा होगा कभी-कभी लेग्यूम प्लांट में, लेग्यूम प्लांट में एक फीचर है बच्चा, ये आपका LEAF, ये बेटा पेटियोल, ये बेटा पेटियोल, और उसके बाद बेटा जो LEAF बेस है, उसके बाद बच्चा जो LEAF बेस है, हाँ LEAF बेस है, वो LEAF बेस क्या करता है? वो LEAF बेस बच्चा कभी-कभी स्वेल हो जाता है। The LEAF बेस क्या हो गया यहां पर? स्वेलन है, स्वेल कर गया। देखिए, तो अगर स्वेलन LEAF बेस होगा तो इस स्ट्रक्चर को कहते हैं बेटा पल्विनस। एक क्वेश्चन आता है what is the pulvinus? NCERT में अगर आपके पास एनसीईआरटी होगा आप देख सकते हैं बेटा पल्विनस नाम दिया है। लेग्यूम प्लांट में देखिए बच्चे यहां पर LEAF बेस है वो स्वेल कर चुका है, स्वेलन LEAF बेस, ऐसे LEAF बेस जहां पास वो स्वेल हो चुका है उसे हम लोग कहते हैं पल्विनस। याद रखिएगा, जो कहां पाया जाता है? लेग्यूम प्लांट में। आपने पढ़ा है बेटा फैबेसी फैमिली, मटर वाली फैमिली, वहां भी दिया है कि they have pulvinus swollen LEAF base, याद रखिएगा। बोले ठीक है, याद रख लेंगे, एनसीईआरटी में भी है, ठीक है। कभी-कभी LEAF बेस, अगर मेज अगर आपने देखा है, शायद बेटा आप गांव गए हो, गांव में रहते हो, और अगर आपने मेज के प्लांट को देखा होगा तो मेज के प्लांट में क्या होता है? मेज के प्लांट में ये आपका LEAF है, पेटियोल है, और जो बेटा LEAF बेस है वो बेटा पूरी तरह से स्टेम पे, पूरी तरह से बेटा स्टेम पे जुड़ा रहता है। ऐसे अगर आपने ये स्टेम है चारों तरफ से बेटा जुड़ जाएगा। या केले के पत्ते में आप देखिएगा, बनाना का अगर आपने देखा होगा तो बेटा लंबा सा तो होता है पेटियोल, और जो नीचे वाला LEAF बेस है वो पूरी तरह से स्टेम में चारों तरफ से बेटा उसका चक्कर लगा लेगा, चारों तरफ से कवर्ड रहेगा। तो देखिए क्या लिखा, leaf base expand into sheath. Sheath मतलब लेयर, शीथ मतलब layer. Sheath cover the stem wholly, पूरी तरह से स्टेम को चारों तरफ से कवर कर लेता है। इसलिए मेज का देखे वो बहुत क्लियर दिखेगा, बनाना में दिखेगा आपको क्लियर, ठीक है। या तो बेटा पार्शियली स्टेम को कवर करेगा। ये फीचर बेटा मोनोकॉट में पाया जाता है, इसलिए मैंने आपको बोला बेटा मेज याद रखिएगा, मेज में बहुत क्लियर कट दिखता है और बनाना में आपको दिखेगा। तो किसी ने देखा है क्या मेज? अगर तुमने कभी भी फील्ड में जाके देखोगे तो आपको दिखेगा बच्चा नीचे में ना स्टेम से चारों तरफ से ऐसे तरह जुड़ा रहता है। चलो ठीक है, तो चलो बच्चे लोग फटाफट मुझे बताइए, यहां तक क्लियर है सभी को? यहां तक सभी बच्चों को क्लियर है? कोई इशू? आसान सा स्ट्रक्चर है, LEAF तो सबसे आसान माना जाता है, ठीक है बेटा, LEAF तो सबसे आसान माना जाता है, ठीक है। तो यहां तक सभी कर लेगा, ठीक है। हाँ, उसमें स्टेम नहीं दिखा, प्रियांशी सही बोलते हो, उसमें स्टेम नहीं दिखता क्योंकि LEAF बेटा चारों तरफ से कवर हो जाता है उसके स्टेम में। चलो ठीक है, नेक्स्ट पार्ट, ठीक है, वेनेशन बहुत ही आसान है बच्चा। कभी भी आपको मोनोकॉट और डाइकॉट के बारे में पता करना है, मोनोकॉट और डाइकॉट के बारे में पता करना है, बाहर से देख करके कैसे पता करोगे? तो सबसे अच्छा तरीका बेटा, सबसे अच्छा तरीका है उसके LEAF को निकाल लीजिए। पान का पत्ता देखा है, पीपल का पत्ता देखा है, बोले हाँ सर देखा है। केले का पत्ता देखा है, बोले हाँ सर वो भी देखा है। इसमें होता क्या है? तो जो बच्चा डाइकॉट होते हैं उनके अंदर बेटा क्या हुआ, डाइकॉट है ये बेटा मिड्रिब, आ, ऐसे करते यहां पर बनाते हैं डाइकॉट, डाइकॉट है ये LEAF. सबसे पहले बच्चों लोग ये है मिड्रिब या प्रिंसिपल वेन, मेन वेन, ये बच्चा lateral vein, lateral vein, lateral vein. अब यहां से निकला बेटा वेनलेट, वेनलेट नेटवर्क लाइक बना रहा है बेटा, वेनलेट नेटवर्क लाइक बनते जा रहा है, देख लीजिए नेटवर्क लाइक बनते जा रहा है, नेटवर्क लाइक बनते जा रहा है। तो अगर आपने कभी भी बच्चा, कभी आप स्कूल से वापस लौटते टाइम कभी कोई पत्तियां बेटा जो डिग्रेड हो गया है, खत्म हो गया बेटा, ग्रीन कलर से कब का वो ब्राउन कलर में कन्वर्ट हो गया है, अब उठाते हो तो उसमें नेटवर्क लाइक, छोटे छोटे नेट लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखते हैं बच्चा। तो जहां ये नेटवर्क लाइक आपको दिखेगा वो बेटा वेनेशन कहलाता है रेटिकुलेट।
कौन सा वेनेशन कहलाता है बेटा? रेटिकुलेट। जब LEAF डिग्रेड हो जाता है ना, उसके बाद पूरा क्लियर कट आपको दिखता है, आप ऐसे उठाते हो एकदम क्लियर दिखेगा। वो रेटिकुलेट वेनेशन बेटा पहचान है डाइकॉट की। किसकी पहचान है बेटा? डाइकॉट के अंदर में रेटिकुलेट वेनेशन पाया जाता है, ये याद रखिएगा। आपने पढ़ा भी होगा कि जब भी डाइकॉट होगा तो रेटिकुलेट वेनेशन होगा, लेकिन एक एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन है, एनसीईआरटी में नहीं है तो इसलिए मैंने खोज करके लाया। एक है बेटा कैलोफाइलम, एक्सेप्ट कैलोफाइलम, ये आप केवल एनसीईआरटी में नोट कर लीजिएगा और कोई भी चीज आपको एनसीईआरटी से एवं नहीं बता रहा। कैलोफाइलम ये एक डाइकॉट होने के बावजूद भी रेटिकुलेट वेनेशन नहीं होगा। डाइकॉट में रेटिकुलेट होना चाहिए, लेकिन एक्सेप्शन कौन है बेटा? कैलोफाइलम, जो बोलेगा मैं नहीं रखूँगा, मैं पैरेलल रखूँगा। बोले सर पैरेलल कैसा होता है? सभी बच्चे ने केले का पत्ता देखा होगा, केला का पत्ता देखा है, बोले हाँ सर देखा है, कैसा रहता? बोले सर बीच में, हम मुझे इतना तो याद है सर, बीच में मिडरिब होता है मोटा सा, एकदम करेक्ट, बीच में मिडरिब होता है। और फिर बेटा लेटरल वेन पैरेलल दिखते हैं, लेटरल वेन बेटा ऐसे दिखते हैं, लेटरल वेन बेटा ऐसे दिखते हैं, तो सारे लेटरल वेन बेटा पैरेलल है। और यहाँ बच्चा वेनलेट नहीं होता, यहाँ बेटा वेनलेट नहीं होता, ये आपने देखा है बच्चा, या कोई वेनलेट नहीं है, बीच में मिडरिब, प्रिंसिपल वेन और चारों तरफ से बेटा लेटरल वेन जो पैरेलली अरेंज है, पैरेलली अरेंज है। कैसा वेनेशन हो गया बच्चा? पैरेलल वेनेशन, क्योंकि पैरेलल है, क्योंकि बेटा पैरेलल वेनेशन, पैरेलल है तो पैरेलल वेनेशन याद रखिएगा। यहाँ पर है ही नहीं बच्चा वेनलेट, तो नेटवर्क बनाएगा नहीं। यहाँ पर कौन बना रहा था नेटवर्क, कौन नेटवर्क बना रहा था? तो बोलेंगे सर वो तो वेनलेट बनाया था, यहाँ वेनलेट तो है ही नहीं, तो यहाँ पर नेटवर्क बनेगा ही नहीं। तो पैरेलल वेनेशन कहाँ पाया जाएगा? आंसर बेटा लोग मोनोकॉट, मोनोकॉट। और सभी बच्चा लोग देखा है, ग्रास में तो क्लियर दिखता है, केले के पत्ते में क्लियर दिखता है। या तुम कभी स्कूल से वापस लौटते थे तो LEAF को अगर देख लेते थे, बोले हाँ सर ऐसा दिखता तो है। बोले सर कोई एक्सेप्शन है क्या सर मोनोकॉट ऐसा हो जिसके अंदर में, अ, पैरेलल नहीं हो? एक एक्सेप्शन है बच्चा, एक एक्सेप्शन है स्माइलैक्स। स्माइलैक्स तो याद हो जाएगा एक बार में। स्माइलैक्स एक ऐसा प्लांट है जो बेटा मोनोकॉट है और उसमें वेनेशन रेटिकुलेट है, रेटिकुलेट है। इसी तरह से बच्चा एक मैंने क्या बताया था आपको, कैलोफाइलम, डाइकॉट है लेकिन पैरेलल वेनेशन। तो ये एक्सेप्शन आप एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग लिख लीजिएगा और ये फिगर बेटा देख लीजिए, बहुत ही आसान सा है, किसी बच्चे को कंफ्यूजन नहीं होगा, किसी बच्चे को कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। वापस से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, डाइकॉट में एक मेन वेन या प्रिंसिपल वेन होगा, मिड्रिब, मिड्रिब प्रिंसिपल वेन, फिर वहाँ से बच्चा लेटरल वेन देख लीजिए, लेटरल वेन, और लेटरल वेन से बच्चा यहाँ पर क्या बन रहा है देखिए ना, यहाँ पर ऐसे नेट की तरह दिख रहा होगा वेनलेट, जो बेटा नेटवर्क बना रहा है, नेटवर्क बना रहा है, देख लीजिए, देख लीजिए बेटा छोटे छोटे नेटवर्क बन रहे, तो रेटिकुलेट वेनेशन कहाँ, डाइकॉट में। मोनोकॉट बोलेगा नहीं भैया ऐसा नहीं, ये मेरा मेन मिड्रिब है। अब जो when lateral when है देखिए पैरेलल चल रहा है, तो दोनों तरह से पैरेलल बन सकते हैं बेटा। जो मैंने बताया था ना, ये भी पैरेलल वैलिड है, ये पैरेलल भी वैलिड है, बस सारे लेटरल वेन बेटा पैरेलल चलने चाहिए, रूल ये, ये भी पैरेलल वैलिड है, ये भी पैरेलल वैलिड है, क्लियर। तो मुझे एक्सेप्शन बताइए, ऐसे एक मोनोकॉट का नाम बताइए जिसमें रेटिकुलेट वेनेशन पाया जाएगा। चलो फटाफट टाइप करो, ऐसे बच्चा लोग फटाफट बताइए जिसके अंदर में, ठीक है, चलो ठीक है, तो याद रखना बेटा स्माइलैक्स, चलो ठीक है स्माइलैक्स याद रखना है, चलो ठीक है। अब बहुत ही आसान सा टॉपिक, ठीक है, कि सर, आ, LEAF में दो तरह के, बहुत ही आसान सा है, टेंशन मत लीजिए, बहुत अच्छे से समझा दूँगा, लाइफ टाइम आप गड़बड़ नहीं कीजिएगा। सिंपल LEAF, कंपाउंड LEAF, तो इसको हम लोग बहुत ही ध्यान से पढ़ते हैं, एक बार समझा दूँगा लाइफ टाइम याद रहेगा। बोले ठीक है सर, ध्यान से यहाँ देखिए, ये स्टेम, बोले ठीक, ये नोड, नोड, बोले ठीक है सर याद है नोड। नोड से निकला बच्चे लोग पेटियोल, जहाँ से ये जुड़ा था junction point LEAF base, junction point LEAF base, डंठल पेटियोल, पेटियोल से बच्चा लैमिना, बीच में मिड्रिब, बीच में मिड्रिब, बोले ठीक है मिड्रिब है। यहाँ लेटरल वेन, बोले सर हाँ सर बता चुके हो आप, और ये वेनलेट, ठीक है। कई बार बेटा आप LEAF को देखते हो, अपने लाइफ में देखा होगा, कभी-कभी LEAF को देखते हो बेटा बहुत तेज हवा चल रही है, देखो होता क्या, बहुत तेज हवा चल रहा है, तो हवा बेटा तेज चल रहा है और LEAF बेटा बड़ा है, ये बेटा लैमिना आपका बड़ा है ना, तो हो सकता है बेटा एयर विंड की वेलोसिटी तेज है, फट जाएगा। तेज हवा चल रहा है, फट सकता है बीच से। बोले हाँ सर, फट तो सकता है। तो LEAF बचाता कैसे सर अपने आप को? एक तरीका है। ये क्या करेगा बच्चा इवोल्यूशन के दौरान में? इवोल्यूशन के दौरान में ये क्या करेगा? ध्यान से देखो, इवोल्यूशन के दौरान में ये सोचेगा बच्चा कि अपने LEAF को बेटा लैमिना को ऐसे कर दे। इसे कहते हैं इंसाइजिनेशन, अंदर की तरफ धसा ले बेटा ऐसे। ये आपका मिडरिब है और ये बेटा इंसाइजेशन होता है, इंसाइज कर रहा है, अंदर की तरफ धस रहा है। बोले सर क्या होगा? थोड़ा सा एयर से रजिस्ट होगा, तेज हवा चल रहा है ना तो पूरा फैला हुआ तो नहीं है। और बेटा और इवोल्यूशन हुआ, और बेटा और इवोल्यूशन हुआ, इवोल्यूशन और हुआ तो आपने जरूर बेटा लाइफ में LEAF देखा होगा, एकदम ऐसा हो गया, जरूर देखा होगा बच्चा आपने ऐसा LEAF देखा होगा। और बेटा इंसाइजिनेशन हो रहा है अंदर में, और वो अंदर की तरफ टच कर रहा है, मिडरिब तक पहुँचने की कोशिश कर रहा है। सभी बेटा सिंपल LEAF है, सभी बेटा सिंपल LEAF है, simple LEAF, simple LEAF, simple LEAF। ये कट तो कर रहा है बेटा, कट कर रहा है, ये कट करके आने की कोशिश कर रहा है बेटा, मिडरिब तक आने की कोशिश कर रहा है। ये देखिए लैमिना कट करके आने की कोशिश कर रहा है, सफलता नहीं मिला, अभी तक नहीं पहुँच पाया। लेकिन इवोल्यूशन में ऐसा हुआ बच्चा, इवोल्यूशन में ऐसा हुआ लास्ट में जाकर के देखिए ये स्टेम और ये बच्चा देखिए लास्ट में ऐसा हो गया, यहाँ से मिडरिब है और ये जो LEAF का लैमिना है वो बेटा छोटे छोटे पार्ट्स में टूट गया, छोटे छोटे पार्ट्स में टूट गया, छोटे छोटे पार्ट्स में टूट गया। तो जब लैमिना पूरी तरह से मिडरिब को टच कर जाए, कट मारने के दौरान देखिए कट किया लेकिन मिडरिब तक नहीं पहुँचा, मिडरिब तक कट करके पहुँचा नहीं, लेकिन शायद बच्चा वो मिडरिब तक कट करके पहुँच जाए तो ये देखिए ये पार्ट अलग हो जाएगा, देखिए ये पार्ट अलग हो गया और ये पार्ट बेटा अलग हो गया, तो लैमिना के छोटे छोटे टुकड़े बन गए। इच टुकड़ा is called leaflet. Each टुकड़े को क्या कहेंगे बेटा? लीफलेट। अब बेटा तेज हवा चले, पहले LEAF बड़ा था, अब बेटा तेज हवा चले, अब तो छोटे छोटे पत्तियों में कन्वर्ट हो गया, लीफलेट में कन्वर्ट हो गया बेटा आपका LEAF लैमिना। तो इसी को आज से कहेंगे बेटा कंपाउंड LEAF, इसी को कहेंगे बेटा कंपाउंड LEAF, इसी को कहेंगे बच्चा कंपाउंड LEAF। कंफ्यूज मत होना है, कंफ्यूज होना ही नहीं बच्चा। मैंने सिंपल क्या कहानी बताई कि जो आपका सिंपल LEAF है, ये बेटा आपका सिंपल LEAF है, ये चाहता है, ये बेटा चाहता है कि अंदर के तरफ बेटा कट करे और लैमिना तक पहुँच जाए, लैमिना तक पहुँच जाए। पहुँच नहीं पा रहा है बेटा, पहुँच नहीं पा रहा है, पहुँच नहीं पा रहा है। जिस दिन पहुँच जाएगा तो क्या होगा, लैमिना बेटा छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएगा। अब इधर उधर छोटे छोटे पार्ट्स में टूट गया, तो ऐसे LEAF को कहेंगे हम लोग कंपाउंड LEAF।
ठीक है। और कंपाउंड LEAF के इस छोटे से LEAF को लीफलेट कहेंगे, लीफलेट कहेंगे। और सर आ, लीफलेट में कंफ्यूजन है कभी कभी सर, पहचानेंगे कैसे सर कि कौन लीफलेट है और कौन LEAF है? सर LEAF तो बना हुआ है सर, ये भी LEAF आपने बोला सर, ये सिंपल बोला, ये कंपाउंड बोला सर, ये क्यों नहीं हो सकता सर, ये भी तो मैं LEAF मान सकता हूं ना गलती से, लीफलेट LEAF की तरह दिख रहा है तो मैं क्यों नहीं मान लू? रीजन बता रहा हूं आपको, हमेशा बोला है बच्चे, हमेशा बोला है, देखिए ध्यान से वापस से सीखिए कि जो बेटा LEAF है, LEAF है और जो आपका स्टेम है उस एक्सिस पे पाया जाता है एक्सिलरी बड। इसी एक्सिलरी बड से फ्लावर बनेगा, नए ब्रांच बनेंगे, एक्सिलरी बड ना। लेकिन बच्चे लोग जब कंपाउंड LEAF बन जाएगा, जब कंपाउंड LEAF बन जाएगा तो एक्सिलरी बड तो यहां है ना, सभी LEAF में थोड़ी ना, सभी लीफलेट में थोड़ी ना होगा एक्सिलरी बड। ये आपने मान लो कंपाउंड LEAF तैयार कर दिया, ये बेटा कंपाउंड LEAF आपने बना दिया, ये बेटा कंपाउंड LEAF बना दिया, कंपाउंड LEAF बना दिया, तो बेटा आपका एक्सिलरी बड तो यहां पर केवल होगा ना, यहां पर तो एक्सिलरी बड होगा नहीं, हर लीफलेट में तो होगा नहीं। तो आप एक्सिलरी बड को देख करके बता सकते हैं कि वो बेटा लीफलेट है या LEAF है। कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है बच्चों को कि सर ये LEAF है सर या लीफलेट है, तो आंसर सिंपल है बेटा, जो LEAF होगा उसके एक्सिस पे बच्चा एंगल पे एक्सिलरी बड होगा, लीफलेट के थोड़ी ना होगा, लीफलेट पे तो थोड़ी ना होगा। तो मेरे में से सभी बच्चे को सिंपल LEAF और कंपाउंड LEAF बहुत ही आसानी से क्लियर हो गए। इंसाइजेशन आपको दिखता है बच्चा, देखो याद करो आपने पत्तियां देखा बेटा, छोटे छोटे आपको कट दिखते रहते होंगे, यही इंसाइजेशन है। और धीरे धीरे ये अंदर की तरफ जा रहा है, और जिस दिन पूरी तरह से अंदर जाएगा, कट मार करके अलग कर दिया, तो बेटा कंपाउंड LEAF में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सिंपल LEAF का हम लोग डिफिनीशन पढ़े। लैमिना इज एंटायर, ये बेटा पूरा लैमिना एंटायर है, कोई बेटा भी इंसाइजेशन नहीं हुआ है, कोई कटवट नहीं पड़ा है। लैमिना इज इंसाइज्ड, कट हो रहा है बेटा, अंदर की तरफ कट हो रहा है, but incise incision is not, do not touch to the midrib, लेकिन मिडरिब को टच नहीं कर रहा है। जिस दिन मिडरिब को टच कर देगा, जिस दिन मिडरिब को टच कर देगा तो लैमिना छोटे छोटे पार्ट्स में टूट जाएगा और बेटा कन्वर्ट हो जाएगा कंपाउंड LEAF में। देख लीजिए, incision in the leaf lamina touch the midrib dividing into the leaflet. Complete, complete. लेकिन बोले सर इसमें कंफ्यूजन ये है सर कि ये सर लीफलेट है या सर LEAF है, कैसे मानेंगे सर? ये अगर कोई बच्चा LEAF तोड़ करके लेते आया सर और मुझे पूछ दिया ये बताओ ये लीफलेट है या LEAF है, तो बोलेंगे सर कैसे पता करेंगे? तो मैंने क्या बताया बच्चा लोग, क्या मैंने बताया? अगर यहाँ पास सिंपल LEAF है, सिंपल LEAF है तो यहाँ पास बच्चा क्या होगा, उस एक्सिस पे बड होगा, एक्सिलरी बड। लेकिन अगर ये कंपाउंड LEAF है, कंपाउंड LEAF है तो ये बेटा छोटे छोटे पार्ट्स में तो टूट गया, हर लीफलेट में बड नहीं पाया जाएगा। पूरा का पूरा लीफलेट का जो गुच्छा है बच्चा, उसके इस एंगल पे एक्सिलरी बड होगा, यहाँ नहीं पाया जाएगा बच्चा, यहाँ पर नहीं होगा एक्सिलरी बड, यहाँ पर एक्सिलरी बड नहीं मिलेगा। तो आप आसानी से पता कर सकते हैं। बोले ठीक है सर, अब सर कंपाउंड LEAF कितने तरह के, एक मिनट एक मिनट, हाँ सर कंपाउंड LEAF कितने तरह के, कंपाउंड LEAF कितने तरह के सर? बहुत ही आसान सा, बहुत ही आसान सा बेटा, कंपाउंड LEAF कितने तरह के? कंपाउंड LEAF दो तरह के, कंपाउंड LEAF बेटा दो तरह के। पहला, पहला बच्चा ये पेटियोल, ठीक, पेटियोल का जो टिप है उसी पे बेटा लीफलेट आ गए, उसी पे बेटा क्या आ गया, लीफलेट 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 लीफलेट, हाथों की तरह दिख रहा है। ये पेटियोल का टिप है, पेटियोल का टिप, और इस पेटियोल के टिप पे चारों तरफ से लीफलेट आ गया, लीफलेट आ गया, तो इसे कहेंगे बेटा पाम की तरह दिख रहा है, आपके हाथों की तरह दिख रहा है, तो नाम पामेट। क्या नाम हो गया बच्चे लोग? पामेट। ये आपका पेटियोल है, लीफलेट लीफलेट लीफलेट, पाम की तरह देखा, पामेट। और कभी-कभी ऐसा नहीं होता, ये पेटियोल है, ये पेटियोल है, ठीक है, पेटियोल, और इससे बच्चे लोग ये मिड्रिप रहेगा, ये बेटा मिड्रिप तो उसका है ना, मिड्रिप तो है, और मिड्रिप पे चारों तरफ से LEAF आ गए, लीफलेट आ गए, लीफलेट आ गए, लीफलेट आ गए, तो इससे हम लोग कहेंगे बेटा पिन्नेटली कंपाउंड, इसे कहेंगे बेटा पिन्नेटली कंपाउंड। कहानी को वापस से समझा रहा हूं, कहानी को वापस से समझा रहा हूं। पिन्नेट और पामेट दो तरह के कंपाउंड। पिन्नेट में क्या हुआ, ये मिड्रिप बेटा, मिड्रिप रह गया, इसी को हम मिड्रिप को अब कहेंगे बेटा rachis, R A C H I S, rachis. और इस रैचिस मिड्रिप के चारों तरफ छोटे छोटे लीफलेट आ गए, leaflet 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 leaflet. Second वाले में बोला कि बेटा मिड्रिप खत्म, मिड्रिप खत्म हो गया, जो पेटियोल है वो पेटियोल केवल है, मिड्रिप तो गया अपना घर, और इसी के ऊपर में इसके टिप पे बेटा लीफलेट आ गए, तो पाम की तरह दिखेगा, हाथों की तरह दिखेगा, पामेट। सेकेंड वाले में क्या है, मिड्रिप बेटा घर नहीं गया है, मिड्रिब बेटा घर नहीं गया है, मिड्रिब है, और उसके चारों तरफ, दोनों तरफ बेटा लीफलेट बन रहे हैं, तो इसे हम लोग कहेंगे पिन्नेटली कंपाउंड। क्या कहेंगे बेटा? Pinnately compound leaf. तो मेरे से बहुत आसानी से क्लियर है बच्चे लोग को, किसी बच्चे को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और थोड़ा सा एनसीईआरटी देखिए फिगर बच्चा, और मुझे एग्जाम्पल बताइए पिन्नेटली कंपाउंड के और बेटा पामेटली कंपाउंड LEAF के एग्जाम्पल्स बताइए। अगर आपके पास एनसीईआरटी है देख करके बताइए बच्चों। Pinnately compound and palmately compound LEAF के एग्जाम्पल्स आपके पास अगर एनसीईआरटी है तो देखिए एनसीईआरटी में है बच्चे लोग, क्या है, नीम के पत्तों में आपको दिखेगा बेटा पिन्नेट और सिल्क कॉटन में दिखेगा बेटा पामेट। नीम के पत्तों में, नीम में ना, एंड सिल्क कॉटन में दिखेगा बेटा पामेट। ठीक है, तो कंपाउंड LEAF भी आपको एकदम 100% क्लियर है। ठीक है, चलो ठीक है, तो यहाँ पर एकदम क्लियर है बच्चे लोग, एकदम क्लियर है। पाम की तरह दिख रहे हैं तो पामेट दोनों तरफ दिख रहा है, और इसको बेटा मिड्रिब यहाँ है, इसको मिड्रिब को अब आज से क्या कहेंगे बेटा, रैचिस। और यहाँ रैचिस गया, रैचिस नहीं है बच्चा, जो पेटियोल है उसी के चारों तरफ से आपके छोटे छोटे लीफलेट आ गए, तो इसे कहेंगे पामेटली कंपाउंड LEAF. चलो नेक्स्ट पार्ट, फाइलोटैक्सी, बहुत ही आसान सा 2 मिनट का है, फटाफट बच्चे लोग कंप्लीट करो। फाइलोटैक्सी क्या है? फाइलोटैक्सी, फाइलोटैक्सी मतलब पैटर्न ऑफ अरेंजमेंट। प्लांट में LEAF किधर है, स्टेम, स्टेम में किधर LEAF है, arrangement, pattern of arrangement of LEAF on stem, या उसके ब्रांच पे LEAF का अरेंजमेंट को कहते हैं बेटा फाइलोटैक्सी। ठीक है, देखते हैं कैसा है फाइलोटैक्सिस, बहुत ही आसान सा, बहुत ही आसान सा, एक लाइन में मैं बच्चे को समझा देता हूं, कभी भी लाइफ में गड़बड़ नहीं करना, इसमें तो फालतू है, बेकार का फिगर है, मैं तुम्हें समझा दे रहा हूं। ये स्टेम, ये बच्चा स्टेम, ये बच्चा नोड, ये बच्चा नोड। पहला, पहला बच्चा, पहला है कि यहाँ पास एक LEAF है नोड पे। अब बेटा LEAF इधर है, एक बार राइट साइड एक बार लेफ्ट साइड। नोड पे क्या बनता है? LEAF बनते। नोड से क्या बनता है? ब्रांच बनता है। नोड से क्या होता है? बड्स बनते हैं। नोड से हर चीज बनता है। जो नोड रेड वाला मैंने बनाया ना, वहाँ से हर चीज बनेगा आपका। LEAF LEAF बनेगा, बड बड बनेंगे, फ्लावर फ्लावर बनेगा, नया ब्रांच नया ब्रांच बनेंगे, सब कुछ बनता है। तो हम लोग LEAF के बारे में पढ़ रहे हैं। तो यहाँ देखिए LEAF एक बार राइट साइड, एक बार लेफ्ट साइड, एक बार राइट साइड, एक बार लेफ्ट साइड। तो क्या ना, नाम में ही है बच्चा, लेके देखिए नाम में ही लिखा है। इसको कहेंगे हम लोग क्या? अल्टरनेट। देखिए left right left right alternate.
अल्टरनेट एक नोड पे एक LEAF है, एक नोड पे एक LEAF, एक बार left side right side left side right side, तो हो गया अल्टरनेट। बोले सर बहुत आसान है। सेकेंड है बेटा अपोजिट। बोले सर इसमें क्या है? एक नोड पे दो LEAF, एक नोड पे दो LEAF, left side right side, एक ही नोड पे बेटा दो LEAF है, एक ही नोड पे दो LEAF है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, हो गया बच्चा। अपोजिट नाम में लिखा है, नोड पे दो LEAF है और दोनों बेटा एक दूसरे के अपोजिट है, एक ही तरफ नहीं है, अपोजिट है। सर याद हो गया, अपोजिट मत, अलग अलग है और क्या, अल्टरनेट एक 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 करके। तीसरा बच्चा वर्ल्ड। बोले ये क्या है सर, वर्ल्ड क्या होता है? वर्ल्ड बेटा बहुत आसान है, थोड़ा ध्यान से देखोगे तो हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा। ये node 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 node, world में बस एक ही लाइन याद रखना है कि यहां पास नोड से एक से ज्यादा, दो से ज्यादा LEAF है, दो से ज्यादा LEAF है बेटा, वो पूरा का पूरा रिंग बनाने की कोशिश कर रहा है, वर्ल्ड बना रहा है। दो से ज्यादा LEAF है, चारों तरफ से बना रहा है, दो से ज्यादा LEAF है चारों तरफ से बेटा, तो वर्ल्ड बन गया, रिंग बन गया, रिंग बन गया बेटा। नोड पे एक दो से ज्यादा LEAF और बेटा वो पूरा का पूरा सर्कल बनाने की कोशिश, रिंग बनाने की कोशिश, तो नाम में लिख दिया बेटा वर्ल्ड। तो अभी कहूट में क्वेश्चन आएगा, फाइलोटैक्सी कितने तरह के? बोले सर क्या मजाक कर दो, अल्टरनेट अलग अलग नोड पे, एक नोड पे दूसरे नोड पे अल्टरनेट है, ठीक है। अपोजिट एक ही नोड पे दो LEAF, लेफ्ट राइट। वर्ल्ड एक ही नोड पे दो से ज्यादा LEAF, चारों तरफ से रिंग बना देगा, वर्ल्ड कहलाएगा, ठीक। लेकिन बच्चा इसके एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं ना, ये तो कॉन्सेप्ट सबको आ गया। देखो एनसीईआरटी के पेज नंबर 71 को देख लीजिए, याद तो हो गया सबको एक बार में, लेकिन बच्चा लोग एग्जाम्पल डिफिकल्ट, तो कुछ ट्रिक्स बनाए हम लोग। चलो बच्चा लोग एनसीईआरटी का पेज नंबर 71 निकालिए और एग्जाम्पल्स को देखिए, एग्जाम्पल्स को बच्चा देखिए। तो मैंने कुछ तो ट्रिक बनाया है बच्चा, अल्टरनेट का मैंने ट्रिक बनाया है, टेंशन मत लीजिए। तो बेटा घर पे माचिस है बेटा, माचिस, बोले हाँ सर सभी के घर में रहता है माचिस, तो कॉमन चीज है सर, माचिस तो सभी के घर में रहता है। बस हो गया बेटा, माचिस अगर याद है तो आपका काम खत्म अल्टरनेट में। बोले सर मतलब एम फोर बच्चा लोग, ठीक है, एम फोर हो गया बेटा mustard, M for mustard, C for China rose, C China rose, और एस फोर बच्चा सनफ्लावर, एस फोर बेटा सनफ्लावर। माचिस याद रख लीजिए, mustard, China rose and sunflower. Alternate याद हो गया बच्चा, एम के बाद ए आया था ना, माचिस में ए था बेटा, अल्टरनेट, मस्टर्ड, चाइना रोज और सनफ्लावर।
देख लीजिए बच्चा एनसीईआरटी में गिवन है, मैंने ट्रिक बना दी। बोले सर ये वाला तो याद है सर, अपोजिट याद नहीं हो रहा है। चलो अपोजिट भी याद करने की कोशिश करते हैं। तो तुम जब केमिस्ट्री पढ़ोगे बच्चा तो कुछ आएगा तुम्हारा हाइड्रोकार्बन जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, शायद तुम्हारा हो गया होगा या अब स्टार्ट होगा। हाँ तो मैंने क्या बोला, शायद थोड़ा सा आवाज लैग किया होगा। मैंने बोला बेटा आपको केमिस्ट्री में बेटा एक टॉपिक पढ़ना जीओसी जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, बस हो गया बच्चा, बना लीजिए। ट्रिक मेरा तैयार है बेटा। जी फोर है गुआवा, ओ फोर है बेटा ओसिमम तुलसी, और सी फोर है बेटा कैलोट्रोपिस, सी फोर बेटा कैलोट्रोपिस। तो मेरा बेटा GOC general organic chemistry, G के बाद ओ आ रहा है, ओ से बेटा ऑपोजिट भी याद रख लीजिए। माचिस में एम के बाद ए आ रहा था, ए से अल्टरनेट याद किया था, बोले याद रह जाएगा सर। बोले सर वर्ल्ड, वर्ल्ड तो याद ही नहीं होता है सर। ठीक है, वर्ल्ड का क्या दिया है बेटा, एनसीईआरटी में एक ही दिया है, मैं तुम्हें दो याद करा रहा हूं। ठीक है, एक का नाम है बच्चा एल्स्टोनिया, ये एनसीईआरटी में दे रखा है एल्स्टोनिया, और दूसरा है बेटा नेरियम, दूसरा है बेटा नेरियम। तो मैं बेटा ऐसा बना रहा हूँ, नौ बना ले रहा हूँ बेटा, पानी में नौ चलते हैं, पानी में क्या चलता है बेटा, पानी कैसे क्रॉस करोगे? बोले ठीक है सर। से हो गया बेटा नेरियम, एन से बेटा नेरियम, और ए से बेटा हो गया एल्स्टोनिया, ए से बेटा एल्स्टोनिया हो गया बेटा। कुछ ट्रिक बनाओ, बस याद कर लो। तुम्हारा कॉन्सेप्ट तो आसान है, वर्ल्ड क्या होता है, एक ही जगह से दो से ज्यादा वर्ल्ड बना लिया, रिंग बना लिया, एक ही नोट से दो अपोजिट, एक नोट पे एक, दूसरे नोट पे दो अलग, तीसरे नोट पे left side right side left side right side, तो हो गया अल्टरनेट। तो अल्टरनेट का याद रखना है बेटा माचिस, मस्टर्ड, चाइना रोज और एस फोर हो गया बच्चा क्या, सनफ्लावर। क्योंकि मेन तो एग्जाम्पल है ना, एग्जाम्पल हमेशा पूछा जाता है, लोग कंफ्यूज होते हैं। तो चलो किसे किसे याद हो गया ये फाइलोटैक्सी, एनसीईआरटी के सारे एग्जाम्पल्स मैंने याद करा दिए, टेंशन मत। और देखो इन लोग अभी क्या क्या याद कराएगा यार, क्या क्या याद कराएगा, इतना देखो ना। तो हमारे पास में तो देखो कुछ समझ में आ रहा है यहाँ पास से, ठीक है। चलो अल्टरनेट थोड़ा स-, सीख रहे हैं बच्चा। देखो अल्टरनेट है एक, देखिए यहाँ पर नोड है, यहाँ से फिर यहाँ से फिर यहाँ से फिर यहाँ से, चलो ठीक है अल्टरनेट। अपोजिट एक ही जगह से left and right left and right left and right, चलो ठीक है। और वर्ल्ड एक ही जगह से नोड से दो से ज्यादा और पूरा रिंग बनाया वर्ल्ड। आ, चलो फटाफट बताओ बच्चा लोग बिना देखे हुए, आ, ठीक है, चलो सबसे पहले बताइए बच्चे लोग, अल्टरनेट के तीन एग्जाम्पल बताइए। अल्टरनेट के तीन एग्जाम्पल, फाइलोटैक्सी में आप तीन पढ़े थे, अल्टरनेट का एग्जाम्पल बताइए। Give me the example of alternate. हाँ बोलो अल्टरनेट के एग्जाम्पल फटाफट बेटा, मैंने माचिस याद करा दिया, माचिस। चलो ठीक है, अपोजिट का एग्जाम्पल बताइए, अपोजिट। ठीक है, और तीसरा वजह मैंने क्या बताया था अपोजिट का बच्चा लोग, GOC general organic chemistry, O से, जी से गुआवा और सी से क्या था बेटा, कैलोट्रोपिस। सी से था बेटा आपका कैलोट्रोपिस, ठीक है, और ओ से था बेटा ओसिमम, ओ से था बेटा ओसिमम। और तीसरा वर्ल्ड का एग्जांपल बताइए फटाफट। वर्ल्ड का एनसीईआरटी में एक ही दे रखा है, मैंने आपको दो बताया, नौ, ठीक है, W for world, N for Nerium, A for Alstonia. NCERT में क्या है बच्चे लोग, ठीक है, तो याद रखना है नेरियम एंड एल्स्टोनिया। चलो ठीक है, चलो एक और टेस्ट करता हूं। चलो ये बताइए बच्चे लोग कि कंपाउंड, जो कंपाउंड LEAF कितने तरह के, कंपाउंड LEAF कितने तरह के, फटाफट कौन कौन से कंपाउंड LEAF दो तरह के हैं, ये तो बहुत आसान से, कौन कौन से नाम बताइए। Compound LEAF is of two types, one is called pinnate, one is a palmate. Give me the example of pinnate, give me the example of pinnate. ठीक है, तो पिन्नेट का हम लोग क्या बना सकते हैं बच्चा, पिन्नेट का हम लोग बना सकते हैं ना, ठीक है, पिन्नेट। और कंपाउंड का तो ठीक है, एक था कौन सा, एक पिनेटली कंपाउंड और एक था बेटा पामेट। तो पामेट का क्या होगा, पामेट का था सिल्क कॉटन, पामेट का था सिल्क कॉटन, और पिन्नेट का था आपका नीम। चलो ठीक है, ये भी याद हो गया सभी बच्चे को। चलिए ठीक है, यहाँ तक याद हो गया। चलिए मुझे बताइए बच्चा, डाइकॉट में वेनेशन कैसा होगा, रेटिकुलेट या पैरेलल? डाइकॉट में वेनेशन कैसा होगा? Dicot contain which types of venation? Dicot contain which types of venation? तो डाइकॉट कंटेन रेटिकुलेट और मोनोकॉट कंटेन पैरेलल। एक ऐसा मोनोकॉट बताइए बच्चा लोग, स्माइल करके बताइएगा, रोते हुए मत बताइएगा, स्माइल करके बताइएगा। एक ऐसा मोनोकॉट बच्चा जिसमें रेटिकुलेट पाया जाता है, पैरेलल नहीं पाया जाता ना, वो रेटिकुलेट पाया जाता है। थोड़ा स्माइल करके बताइएगा तो याद रहेगा बेटा, स्माइल एक्स। चलो ठीक है, स्माइल एक्स याद हो गया सभी बच्चे को। What is a pulvinus?
What is the pulvinus? Anyone, कोई बच्चा बता सकता है पल्विनस क्या होता है? What is the pulvinus? मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले। हाँ साक्षी करेक्ट सर, याद है। आ, आपने बोला था सर फैबेसी फैमिली में क्या होता है ना, बस इतना तो मुझे याद है कि ये सर लीफ लैमिना है, ये सर पिटियोल है और बेस सर स्वेलिन है, बस हो गया sir. Swollen leaf base is called pulvinus. Pulvinus example बच्चे लोग बोले sir Fabaceae family legume plant, और लेग्यूम प्लांट वाले हमने एग्जाम्पल पढ़ लिए बेटा, फैबेसी फैमिली, फैबेसी फैमिली। ठीक है, तो मेरे में से सभी बच्चे को लगभग लगभग चीजें याद हो गई है। अब हम लोगों को पढ़ना बेटा लीफ का मॉडिफिकेशन, बहुत ही आसान सा, फटाफट करते। लीफ का मेन काम तो फोटोसिंथेसिस करना होता है। लीफ का मेन काम बेटा फोटोसिंथेसिस करना होता है। आपका काम पढ़ाई करना है, लेकिन आप पबजी खेल लेते हो, अब तो बैन हो गया। आपका काम पढ़ाई करना था, फिर भी कुछ और काम कर लेते हो। तो कुछ लीफ बेटा पढ़ाई के अलावा, जैसे कि मटर के प्लांट में, पी प्लांट में पढ़ाई कर रहा है लीफ बेटा, फोटोसिंथेसिस करने वाला है लीफ, लेकिन कुछ लीफ अपने आप को टेंड्रिल में कन्वर्ट कर लेता है। देख सकते हैं बच्चा, कुछ लीफ अपने आप को इस तरह का टेंड्रिल में कन्वर्ट कर लेगा जिससे क्लाइंबिंग में हेल्प मिले। पी प्लांट में काम तो है ही फोटोसिंथेसिस करने का है, लेकिन कुछ लीफ अपने आप को सपोर्ट करने के लिए टेंड्रिल का फॉर्मेशन, स्प्रिंग कहें बेटा, स्प्रिंग, स्प्रिंग होता है ना लोहे वाले स्प्रिंग, उसकी तरह कन्वर्ट हो जाएगा फॉर the support, जिसे ऊपर चढ़ सके। तो एक मॉडिफिकेशन हो गया टेंड्रिल, कहां याद रखना बेटा, पी प्लांट में, बोले ठीक है। और पिछले क्लास में बताया था बेटा कैक्टस याद कीजिए बेटा, ओपुंशिया याद कीजिए। तो मैंने बोला था बेटा इनके अंदर क्या होता है, इनके अंदर बेटा ये ऐसे जगह है जहां पानी नहीं है, ये बेटा डेजर्ट में पानी नहीं है, पानी नहीं है वहां। तो बेटा लीफ में स्टोमाटा होता है, याद करिए बेटा लीफ में क्या होता है, स्टोमाटा सारा पानी निकाल देता है, सारा पानी निकाल दिया। बोले मर जाओगे यार, एक तो पानी नहीं है और सारा पानी उड़ा दे रहे हो, गर्मी, बोले मैं क्या करूं, इतना गर्मी है, सब वेपर के फॉर्म में उड़ गया, मैं क्या करूं, स्टोमाटा से निकल गया पानी। तो बोले इसे स्टोमाटा को कुछ करना पड़ेगा। तो क्या करते बेटा, स्टोमाटा को खत्म करना है, तो उसने सारे लीफ को बोला बेटा तू स्पाइंस में कन्वर्ट हो जाओ ना। तो यहां पर देखिए बच्चे लोग, सारे लीफ स्पाइंस में कन्वर्ट हो गए, कांटों में कन्वर्ट हो गए, कांटों में कन्वर्ट हो गए। एक फायदा क्या है, प्रोटेक्शन भी हो गया, प्रोटेक्शन भी हो गया, और दूसरा पानी लॉस से, ट्रांसपीरेशन से बेटा एक्सेस लॉस ऑफ वाटर से भी बच गया। और जो स्टेम है, ये बेटा स्टेम है, ये बेटा फ्लेशी हो गया और ये फोटोसिंथेसिस कर रहा है, स्टेम फ्लेशी हो गया और ये बेटा देखिए फोटोसिंथेसिस में पार्टिसिपेट कर रहा है। तो ये बेटा लीफ का सेकंड मॉडिफिकेशन। तीसरा, कभी-कभी बेटा लीफ खाना स्टोर करके रखता है, लीफ बेटा खाना स्टोर करके रखता है, जैसे बेटा प्याज में, प्याज के अंदर जो आप देखते हैं ना, देखिए मैं क्लियर कर दूँ, ये बच्चा यहाँ पर जो है ना, ये बेटा स्टेम है, ये बेटा स्टेम है, this the stem, नीचे में दिखता है ना, और यहाँ से कुछ रूट वूट रहते हैं ना, देखो ना यहाँ पर दिखा तो है भाई, देखो ना ये स्टेम है। आधे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर स्टेम क्या है, तो बेटा ये स्टेम है और ये बेटा रूट है। बोले ठीक सर। और यहाँ से बेटा बर्ड्स है, शायद दिख जाए, हाँ यहाँ बेटा ये बर्ड है, और इस बर्ड के चारों तरफ बच्चा लोग स्टेम है तो नोड इंटर नोड होगा। इस स्टेम से बेटा LEAF निकला, LEAF निकले, LEAF निकले, LEAF निकला, LEAF, और ये LEAF बेटा फोटोसिंथेसिस नहीं कर रहा है। इस LEAF को बोला भैया टेंशन मत ले, खाना आएगा ऊपर से, देखो ये सब बेटा ये LEAF खाना बना रहा है, लाएगा, खाना स्टोर कर लेना, फ्लेशी बन जाओ, स्वेल हो जाओ, खाने को स्टोर करो। तो ये बेटा जो फ्लेशी LEAF है ऑनियन में, ठीक है, गार्लिक में भी ऐसे ही होता है, लहसुन में भी ऐसे ही होता है, तो वहाँ पास स्टोरेज का काम करता है बच्चे लोग LEAF ना। ऊपर वाला देखिए हरे रंग का होता है, जमीन के नीचे का पार्ट है ना ये, ऊपर फोटोसिंथेसिस कर रहा है, नीचे में खाना आ रहा है, और LEAF मॉडिफाई हो गया फ्लेशी स्ट्रक्चर में, खाने को स्टोर करना है। तो मेरे से सभी बच्चे ने देखा है, तो एकदम टेंशन मत लीजिए बेटा, ये आपका स्टेम है, this is the stem, नीचे वाला पार्ट स्टेम, यहाँ से रूट, यहाँ से बेटा ये बड है, और चारों तरफ से LEAF है। चलो ठीक है, तो मेरे वजह से सभी बच्चे को आता है। सेकेंड, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है बच्चा, ऑस्ट्रेलियन एनसीईआरटी में देखिए ऑस्ट्रेलियन एकेकिका एक प्लांट है। बोले सर क्या है ये बताइए आप, प्लांट है क्या करता है ये मुझे बता दीजिए। कहानी बड़ा सिंपल है बच्चा, कहानी बड़ा सिंपल है। एनसीईआरटी में सबसे लास्ट में बच्चा LEAF के ना MODIFICATION में सबसे लास्ट में लिखा है, ऑस्ट्रेलियन करके याद रख लीजिए। बोले सर क्या है कॉन्सेप्ट बता दीजिए, तो कॉन्सेप्ट सुन लो, कॉन्सेप्ट सुन लो, फिर मैं पढ़ूँगा, कॉन्सेप्ट पहले सुन लो फटाफट। ऑस्ट्रेलियन एकेकिका क्या प्लांट है भूल जाओ, ये स्टेम, बोले ठीक सर, ये नोड, बोले ठीक ठीक, यहां पास LEAF बेस, ये पेटियोल, ठीक है, पेटियोल से बेटा निकला रैचिस, मिड्रिब, कंपाउंड LEAF है, तो यहाँ से बेटा बन गया लीफलेट, लीफलेट, लीफलेट बन गया, लीफलेट बन गया, ठीक है, लीफलेट बन गया। ये क्या है बेटा, पेटियोल है। आपकी एनसीईआरटी कहती है बच्चा क्या जो LEAF होता है ना, जो LEAF वाला पार्ट है बेटा, वो क्या है, शॉर्ट लिव्ड है, बना ग्रीन कलर का है, कुछ दिनों के बाद खत्म हो जाएगा। कुछ दिनों के बाद में ये जो लीफलेट है, जो पूरा लैमिना है बेटा, वो खत्म हो जाएगा।
They will degrade, fall off, degrade हो जाएँगे, खत्म हो जाएँगे। तो सर ये लीफलेट टूट जाएगा सर, तो फोटोसिंथेसिस कैसे करेगा? फोटोसिंथेसिस तो LEAF करता है ना। आप बोल रहे हो कि लीफलेट शॉर्ट लिव्ड है, एक दिन होगा पूरा लीफलेट टूट करके नीचे गिर जाएगा, तो सर फोटोसिंथेसिस कैसे करेगा ये प्लांट? तो इस प्लांट के अंदर देखो क्या होता है। इस प्लांट के अंदर क्या हुआ बच्चा, ये stem, this is the node, this is the LEAF base. इसके अंदर बेटा पेटियोल LEAF के तरह दिखने लगता है। इसके अंदर पेटियोल जो है बेटा वो LEAF का शेप ले लेगा, क्योंकि ये लीफलेट तो खत्म हो रहे हैं, ये बेटा लीफलेट तो खत्म हो रहा है, शॉर्ट लिव्ड था। तो यहाँ पास जो पेटियोल है वो ग्रीन कलर का LEAF का लैमिना की तरह बन जाएगा, और ये पेटियोल बच्चा फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करना स्टार्ट कर देता है। The petiole will participate in photosynthesis, they will become green in colour. तो बड़ा यूनिक इसके अंदर देखा गया। पढ़ते हैं, petiole perform photosynthesis, petiole photosynthesis perform कर रहा है। बोले सर कैसे? देखिए यहाँ पर आपका LEAF ही है ना, ये अभी बेटा खत्म हो जाएगा। क्या है बेटा, LEAF short lived, LEAF short lived, petiole takes over the function of LEAF. जो LEAF लैमिना था वो खत्म हो जाएगा और उस LEAF के फंक्शन को अब कौन परफॉर्म करेगा? पेटियोल परफॉर्म करेगा। या ऐसा देखा जाता है बेटा ऑस्ट्रेलियन एकेकी। ठीक है, तो देख लीजिए एनसीईआरटी में बेटा ये लास्ट लाइन था LEAF में, मैं पढ़ भी देता हूं, आपको मिल भी जाएगा। ठीक है, uh, in some plant such as the Australian acacia का, ठीक है, the LEAF are small and short lived, जो LEAF थे शॉर्ट लिव्ड थे। ठीक है, the petiole in this plant expand, वो एक्सपैंड करेगा, LEAF green, uh, becomes green and synthesize food. एकदम क्लियर है बच्चे, एकदम क्लियर है 100%। एंड the last one, ये तो सभी बच्चे को आता है, ये तो सभी बच्चे ने देखा भी है। जो बेटा इंसेक्ट्स को खाते हैं उसे इंसेक्टिवोरस प्लांट कहते हैं, पीचर प्लांट आप कहते हो ना। तो सर उसमें क्या हो जाता है? तो ये बेटा जो आपको ढक्कन की तरह इस तरह लीड वाला स्ट्रक्चर जो दिख रहा है ना बच्चे, ये आपका LEAF लैमिना है। ये बेटा जो LEAF का लैमिना है ना, इस तरह का स्ट्रक्चर बना देगा। बोले सर क्यों बनाता है, एक्सप्लेन करता हूं, एक्सप्लेन कर रहा हूं, टेंशन मत लो। पहले भी बताया होगा बेटा, वापस से बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। प्लांट को बेटा अपने लाइफ को चलाने के लिए मिट्टी से बेटा क्या चाहिए? नाइट्रोजन। प्लांट को बेटा अपने लाइफ को चलाने के लिए बेटा क्या चाहिए? नाइट्रोजन, नाइट्रोजन चाहिए।
एटमॉस्फेयर में 78 परसेंट है बेटा, 78 परसेंट नाइट्रोजन कहाँ है? एटमॉस्फेयर में। प्लांट नहीं ले सकता, प्लांट बेटा नहीं ले सकता नाइट्रोजन। बोले नहीं नहीं, मुझे मिट्टी में लाके दो, मिट्टी में चाहिए, मिट्टी में बेटा मुझे ला करके दो, फिर मैं रूट से एब्जॉर्ब करूँगा, फिर मैं उसे प्रोटीन बनाऊँगा, एंजाइम्स बनाऊँगा, हार्मोन्स बनाऊँगा, अपना लाइफ चलाऊँगा। हमें भी नाइट्रोजन चाहिए बच्चा, हमारे लाइफ को चलाने के लिए, प्लांट को भी चाहिए। लेकिन ये प्लांट के साथ प्रॉब्लम क्या है ना, जो इंसेक्टिवोरस प्लांट है ना, इन ये ऐसे मिट्टी में ग्रो करते बेटा, ऐसे जगह पे ग्रो करते सॉइल में जहाँ पर नाइट्रोजन होता ही नहीं है। नाइट्रोजन लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है और जिस मिट्टी में ग्रो करे है ही नहीं नाइट्रोजन, नाइट्रोजन is absent, तो ये तो प्लांट मर जाएगा। बोले सर एनिमल को जरूरत पड़ेगा तो, तो एनिमल तो बेटा जंगल में, दूसरे जंगल में चला जाएगा, एक किलोमीटर दूर जाकर के नाइट्रोजन ले लेगा। लेकिन बेटा प्लांट कैसे चलता है? प्लांट क्या चलते हुए देखा है? बोले सर प्लांट कैसे चल सकता है सर, मजाक कर रहे हो, प्लांट कैसे चलेगा? तो मिट्टी में नाइट्रोजन नहीं है तो प्लांट मर जाएगा। तो प्लांट ने बेटा अपने अंदर MODIFICATION ढूंढा, बोले कि देखो हम इंसेक्ट्स को पकड़ेंगे, हम खाना बना सकते हैं, देखो बेटा हम ग्रीन कलर के हैं, हम पे बेटा डाउट आउट मत करो, हम फोटोसिंथेसिस करेंगे, खाना वाना बनाएँगे, मस्त बनाएँगे बेटा, ग्लूकोज स्टार्च सब बनाएँगे, ग्रीन कलर के, मजाक मत लो, देखो बेटा ग्रीन कलर के हम खाना बनाएँगे, टेंशन मत लो, कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज जो बनाना है हम सब बनाएँगे। नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ये जो इंसेक्ट्स आप देख रहे हो बेटा, इस इंसेक्ट्स को यहाँ आने दो, केवल बंद करेंगे, बंद करेंगे, मारेंगे, और उस इंसेक्ट्स के अंदर का नाइट्रोजन अपने लिए यूज करेंगे। तो याद रखना बेटा, इंसेक्टिवोरस प्लांट फूड के लिए नहीं, कार्बोहाइड्रेट के लिए नहीं बच्चा, उसे ग्रीन कलर का है, खुद से खाना बनाएगा, फोटोसिंथेसिस करेगा, फोटोसिंथेसिस करता है बेटा, खाना खुद से बनाएगा, ऑटोट्रॉफ है, ऑटोट्रॉफ है। लेकिन नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए वो इंसेक्ट्स को मारता है और बेटा खाने के लिए नहीं। बोले सर कैसे? तो कुछ प्लांट में बेटा देखिए इस तरह फ्लैप लाइक बन जाएगा, इंसेक्ट्स आया बंद, मारो, फूड लो, नाइट्रोजन, फूड नहीं बेटा नाइट्रोजन ले लो। और कुछ प्लांट बेटा ऐसा स्ट्रक्चर बना लेगा, ऊपर में ढक्कन लग गया है, जैसे इंसेक्ट्स आया स्लिप करके नीचे गिर जाएगा, ढक्कन बंद, अंदर में बेटा मस्त बिरयानी बनेगा, मस्त बिरयानी बना, नाइट्रोजन को लिया, प्लांट बेटा मस्त है। तो ये जो आपने बनाया बच्चा, ये MODIFICATION जो आपने बनाया ना, ये किस चीज का MODIFICATION है? ये बेटा LEAF का MODIFICATION। तो कुछ प्लांट का नाम बताइए, आपने कभी पढ़ा है क्या कुछ? बताइए बच्चे लोग, इंसेक्टिवोरस प्लांट का नाम एनीवन, कोई बच्चा बता सकता है? ये जीके में पूछा जाता है, सभी को आता होगा। चलो दो ऐसे प्लांट का नाम बताइए बच्चा जो इंसेक्ट्स को खाते हैं, इंसेक्ट्स को मार करके खाते हैं। चलो बताओ एनीवन, किसी बच्चे को याद है?
तो याद रखना बेटा यूट्रिकुलेरिया, निपेंथस, ब्लैडरवॉट, ठीक है, ये सब ऐसे है बच्चा जो इंसेक्ट्स को मार करके, इसी को हम लोग कहते हैं बेटा इंसेक्टिवोरस प्लांट। तो कभी क्वेश्चन आ गया ना, ये ऑटोट्रॉफ है ये हेटेरोट्रॉफ, तो थोड़ा सोचिएगा, खाना खुद से बनाता है, ग्रीन कलर का है और आपको फिगर में एकदम क्लियर दिख रहा है ना, they are the autotroph, but nitrogen की पूर्ति को, नाइट्रोजन की कमी को ठीक करने के लिए इंसेक्ट्स को मारता है, तो इसे आप पार्शियल हेटेरोट्रॉफ कह सकते हो। इसे बेटा पैरासाइट मत कह दीजिएगा, पैरासाइट नहीं है बच्चा, पार्शियल हेटेरोट्रॉफ आप कह सकते हैं। चलो ठीक है, चलो ठीक है, तो मेरे में से यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर। तो ये बेटा आपका LEAF वाला पार्ट सभी को कंप्लीट हो गया। तो चलो फटाफट, ठीक है, लेकिन मैं कुछ एक स्पेशल चीज बता देता हूँ, फिर एक कहूट का गेम कर लेते हैं और आज की छुट्टी। चलो एक कहूट का गेम कर लेते हैं, टेंशन मत लो, ध्यान से देखो फटाफट। ये स्टेम है बच्चा, बोले ठीक सर जल्दी जल्दी कर दो। स्टेम में बेटा ये नोड है, नोड है, बोले हाँ सर ठीक है, ठीक है। यहाँ से बच्चा बना है फ्लावर। LEAF की बात नहीं कर रहा हूँ बेटा, फ्लावर की बात कर रहा हूँ। एफ फॉर फ्लावर। नोड से कुछ भी ओरिजिनेट हो सकता है, बोला था आपको। नोड से LEAF बन सकता है, फ्लावर बन सकते हैं, बर्ड्स बन सकता है, कुछ भी बन सकता है। बोले ठीक, फ्लावर बना। अब देखिए ध्यान से, फ्लावर जिस डंठल से जुटा होता है उसका नाम पेडिसिल होता है। कंफ्यूज मत हो ये, इसलिए मैं वापस से कर दे रहा हूँ। जिस डंठल से LEAF जुटा होता है उसे पेटियोल, उसे बेटा क्या कहते हैं, पेटियोल। और जिससे बेटा आपका जुटा होता है फ्लावर उसे पेडिसिल कहते हैं। बोले ठीक है सर। सर पेडिसिल नहीं हुआ तो, अगर पेडिसिल नहीं हुआ तो डायरेक्टली फ्लावर बेटा स्टेम से जुड़ जाएगा। ऐसे फ्लावर को सेसाइल फ्लावर कहते हैं। सेसाइल जिसके अंदर में पेडिसिल नहीं होगा, सेसाइल फ्लावर। जिसके अंदर पेडिसिल होगा तो बेटा पेडिसिलेट फ्लावर, पेडिसिल है, पेडिसिलेट फ्लावर। अब ध्यान से सुनना, जिस स्टेम से बच्चा फ्लावर जुटा है ना, ये येलो वाला, जो स्टेम से फ्लावर जुटा है इसको कहते हैं बेटा पेडंकल, पेडंकल, या इसी का नाम है बच्चे लोग मदर एक्सिस।
मदर एक्सिस। जब आप फैमिली वाला पार्ट पढ़ रहे थे बच्चा तो वहाँ पे एक वर्ड आया था मदर एक्सिस। तो मदर एक्सिस क्या? मदर एक्सिस मतलब वो माँ जिससे वो जुटा है। मदर एक्सिस यही हो गया बेटा, ये स्टेम, ठीक है, जिससे फ्लावर जुटा है उसी को कहते हैं मदर एक्सिस या बेटा पेडंकल। क्या कहते हैं बेटा? पेडंकल। Let's sir, ठीक है, याद रहेगा। अब जो फ्लावर है ना, फ्लावर जो है बच्चा, जहाँ से जुटा है किसे, पेडंकल से, वहाँ पास एक बेटा स्ट्रक्चर पाया जाएगा जो रिड्यूस लीफ लाइक स्ट्रक्चर होगा, इसी को कहते हैं बेटा ब्रैक्ट। वापस से सुनो, पेडंकल पे कुछ लीफ लाइक स्ट्रक्चर पाए जाएँगे, पेडंकल पे लीफ लाइक स्ट्रक्चर पाया जाएगा, इसी को कहते हैं बेटा ब्रैक्ट। ये क्या है बेटा? रिड्यूस लीफ लाइक स्ट्रक्चर है। ये क्या है? रिड्यूस लीफ लाइक स्ट्रक्चर, जो कहाँ पर पाया जाता है? पेडंकल पे। इसी, या ऐसे कह सकते हो, इस ब्रैक्ट के एक्सिस पे, ब्रैक्ट के एक्सिस पे फ्लावर जुटा है, या फ्लावर के एक्सिस पे क्या जुटा है बेटा? ब्रैक्ट जुटा है। तो अगर पेडंकल पे जुटा है रिड्यूस लीफ लाइक स्ट्रक्चर तो ब्रैक्ट कहिएगा, पेडंकल पे है। और अगर बच्चा पेडिसिल पे रिड्यूस लीफ लाइक है, पेडिसिल पे बेटा, पेडंकल पे ये था, अगर वो पेडिसिल पे है तो इसे हम लोग कहते हैं बच्चे लोग ब्रैक्टियोल। इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए मैंने बताया ना पड़ा, इसमें लोग थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, ब्रैक्टियोल ब्रैक्ट एक ही तरह का लग रहा है। हाँ बच्चा, दोनों लीफ ही है, लेकिन अगर मेन एक्सिस मदर एक्सिस पे वो लीफ है, जहाँ से जुड़ा है बच्चा वहाँ पास है, उस जंक्शन पे है, तो ब्रैक्ट, और जंक्शन पे नहीं है पेडिसिल पे है तो ब्रैक्टियोल कहेंगे। ये थोड़ा सा स्पेशल पॉइंट था जो आपको थोड़ा जानना चाहिए था, बाकी बेटा कुछ भी जानने लायक आप नहीं बचा है, कुछ भी बेटा आप जानने लायक बचा नहीं है। चलो ठीक है, तो हम लोग डायरेक्टली अब गेम में स्टार्ट कर दें। चलो ठीक है, सबको समझ में आ गया? क्लियर है? क्लियर है सभी को? थोड़ा सा बेटा हैंड रेज कर दो तो मुझे पता चल जाए। ठीक है, कर लो। तो आज हम लोग कहूट करें या फिर टाइम हो गया? अब बेटा अब ठंड का टाइम आने लगा है, अब दस बजे बहुत टाइम हो जाता है, तो क्या करना है? जो बोलो तुम्हारा मूड क्या है, करना है या फिर अगले क्लास में करते हैं? कर ले?
आज कल करवा देते, आज मैं भी थोड़ा सा थक गया ना, कल कर लेते हैं। नेक्स्ट क्लास में अब कुछ बचा नहीं है ना, अब बेटा कुछ नहीं बचा है। अगले क्लास बेटा केवल कहूट करेंगे, स्टेम का, रूट का, LEAF का। स्टेम थोड़ा सा बचा है, उसके बाद में हम लोग कर लेंगे, ठीक है। तो मेरे में से सभी बच्चे चलो कल कर लेंगे कहूट, टेंशन मत लो, चलो ठीक है, ठीक है। तो मैं पाँच क्वेश्चन पूछ लेता हूँ और फिर छुट्टी कर लेते हैं। Only the five question and छुट्टी। आज दो बच्चे तो चले गए। चलो बेटा फटाफट मैं पाँच क्वेश्चन आपसे पूछ लेता हूँ और ये मुझे बताइएगा। चलिए फटाफट बताइए बच्चे लोग, ठीक है। What is the pulvinus, चलो फटाफट पहला क्वेश्चन बेटा, what is the pulvinus? अगर ये क्वेश्चन आ गया तो क्या करके आइएगा? What is the pulvinus, what is the pulvinus? ठीक है, तो स्वेलिन, ठीक है, swollen leaf base is called swollen, ठीक है, पेटियोल या बेटा LEAF बेस क्या होगा? ठीक है, चलो वो क्लियर है। चलो ये बताइए बेटा LEAF कहां पास टेंड्रिल का फॉर्मेशन करता है? किस प्लांट में LEAF बेटा टेंड्रिल का फॉर्मेशन करता है फॉर the support? ठीक है, एंड the next one, कहां पर बेटा LEAF शॉर्ट लिव्ड होते हैं और जो पेटियोल इनलार्ज होकर के ग्रीन कलर बनाता है और फोटोसिंथेसिस करता है। स्पेलिंग मिस्टेक चलेगा। कहां पर LEAF शॉर्ट लिव्ड होते हैं वो टूट करके गिर जाते हैं, और जो पेटियोल है, जो बेटा पेटियोल है, वो पेटियोल ना वो क्या करता है, फ्लैट हो जाता है, ग्रीन कलर का हो जाता है, वो फोटोसिंथेसिस करता है। तो बता दीजिए बच्चे लोग क्या नाम होगा उसका? ऑस्ट्रेलियन एकेसिया। चलो ठीक है, यानी ये तुम्हारा क्लियर है। चलो फटाफट बेटा अल्टरनेट का एग्जाम्पल बता दीजिए, फटाफट अल्टरनेट का एग्जाम्पल बता दीजिए। फाइलोटैक्सी में अल्टरनेट का एग्जाम्पल, माचिस, चलो चलेगा बेटा, शॉर्टकट चलेगा, चलेगा, ठीक है, करेक्ट है। चलो ये बता दीजिए बेटा अपोजिट का, अपोजिट का चलेगा, शॉर्टकट ही भी बता दो, जीओसी चलो चलेगा। चलो ये बता दीजिए बच्चे लोग वर्ल्ड का, ठीक है, नौ, चलो क्लियर। एंड the next मुझे बता दीजिए, ठीक है, आ, एक बता दीजिए बेटा पिन्नेट LEAF कहां पाया जाता है, एक बेटा पामेट कहां पाया जाता है, पिन्नेट कहां पाया जाता है और पामेट कहां पाया जाता है।
पिन्नेट नीम में और पामेट कॉटन सिल्क में। हो गया बच्चा, याद है सभी? ठीक है तो लगभग लगभग सभी को याद है। ठीक है, और बेटा तुमने पेटियोल देखा होगा, एनसीईआरटी बोले पेटियोल का फ़ंक्शन क्या है? देखो, कभी बेटा पत्तियों को देखा, वो बेटा क्या होता है, ये पेटियोल है और यहाँ से लीफ बेटा अप डाउन कर रहा है, ये क्या है आपका, ये बेटा आपका लीफ जो आपका बेटा क्या है, लेमिना, लीफ ब्लेड मैंने कहा था, और ये बेटा पेटियोल है। पेटियोल बेटा इसे क्या करता है, अप डाउन कराते रहता है, उससे क्या होगा, फ्रेश एयर मिलेगा। एनसीईआरटी कहता है बेटा फ्रेश एयर मिलेगा ना, तो ये आपको अप डाउन कराने से क्या होगा, उसमें फ्रेशनेस आने का काम है, ठीक है, उसे प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। चलो ठीक है, तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में आप वापस से मिलते हैं। किसी बच्चे को अगर डाउट है तो पूछ लो, हैंड रेस करके पूछ लो, बाकी बच्चे लीव हो सकते हैं, बाकी बच्चे लीव हो सकते हैं। हाँ, किसी का डाउट है तो पूछ लो, किसका है डाउट? प्रियंका बोलो बच्चा फटाफट, प्रियंका फटाफट बोलो, अपने आप को अनम्यूट करो, बोलो। मिहिका तुम भी बोल सकते हो। प्रियंका
No sir.
डाउट नहीं है? चलो साक्षी तुम्हारा था क्या? हाँ नहीं, तो चलो बच्चा हम लोग फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।